हेलो बच्चों, आज मैं आपको कक्षा 10वीं जिसका विषय है गणित, इसकी वर्कशीट नंबर 35 कराऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास 29 सितंबर 2021। आज की वर्कशीट में भी हम वही करने वाले हैं, त्रिकोणमितीय की सर्वसमिकाएं करेंगे, लेकिन आज हम पार्ट 2 मतलब कि भाग 2 करेंगे। लास्ट वर्कशीट में हमने भाग 1 किया था, जिसमें हमने जाना था कि sine square theta plus cos square theta is equal to 1 होता है, है ना। आज हम जानेंगे कि 1 प्लस tan square theta जो है वो सेक स्क्वायर थीटा के बराबर होता है, 1 प्लस कॉट स्क्वायर थीटा जो है वो कॉसेक स्क्वायर थीटा के बराबर होता है। तो आज हम की वर्कशीट में हम दो सर्वसमिकाएं करने वाले हैं, ठीक है। तो ये रही पहली सर्वसमिका और ये रही दूसरी सर्वसमिका। देखो, अगर आपको एक पता है तो उसे आगे पीछे घुमा के आप कई सारी और निकाल सकते हो, ये सर्वसमिकाएं निकाल सकते हो ना। तो हम सिर्फ ये दो याद करते हैं कि 1 plus tan square theta is equals to sec square theta and 1 plus cot square theta is equals to cosec square theta, ठीक है। और इसी पे बेस्ड आप जो क्वेश्चन हमें दे रखे हैं उनको शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको यहाँ पर दे रखा है कि सिद्ध कीजिए, आपको ये सिद्ध करना है, ठीक है। एक एक क्वेश्चन मैं आपको सॉल्व करवाऊंगी, बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। पहले हम इसको यहाँ लिख लेते हैं, sec square p minus tan square p is equal to minus cosec square p plus cot square p is equal to 0। ये आपको सिद्ध करना है 0 के बराबर। देखो, पहले दोनों सर्वसमिका यहाँ लिखते हैं, तो 1 प्लस tan square p जो है वो किसके बराबर होगा, sec square p के बराबर होगा, और 1 प्लस कॉट स्क्वायर p जो है वो किसके बराबर होगा, कॉसेक स्क्वायर p के बराबर होगा, ठीक है। sec square p की जगह मैंने क्या किया, यहाँ पर 1 प्लस tan square p ही लिख दिया फिर, और ये वाला tan square p ऐसे ही लिखा है, माइनस कॉसेक स्क्वायर p की जगह मैंने 1 प्लस कॉट स्क्वायर p लिख दिया, और यहाँ पर कॉट स्क्वायर p ऐसे ही लिखा है, is equal to में 0 है। ये तो कट हो गया आपस में, एक प्लस का एक माइनस का है। अब यहाँ बाहर माइनस है तो ये भी अंदर के साइन को चेंज कर देगा, ठीक है। और यहाँ पर आ गया प्लस का कॉट स्क्वायर p ऐसी है। देखो, ये इससे कट हो गया, ये इससे कट हो गया, सब कट हो गए। फाइनली आंसर क्या आ गया आपके पास, 0 आ गया, ठीक है। आसान था क्वेश्चन नंबर 1। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पे। आपको यहाँ पर क्या करना है, सिद्ध करना है, मतलब कि LHS को RHS के इक्वल या RHS को LHS के इक्वल प्रूव करना है। तो cosec A plus cot A को आपको इसके बराबर सिद्ध करना है। तो मैं यहाँ पर LHS ले रही हूँ, cosec A plus cot A, ठीक है। अब देखो, ये यहाँ पर लिखा हुआ है, आपको इसके इक्वल प्रूव करना है। अब आप क्या करो, अंश में और हर में ना खुद से क्या करो, cosec A minus cot A से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर लो। आप खुद से कर सकते हो, लेकिन ध्यान रखिएगा कि दोनों में करोगे, अंश में भी और हर में भी, किसी भी एक में नहीं करोगे वरना गलत हो जाएगा, ठीक है। आप देख रहे हो यहाँ पर एक सर्वसमिका बन गई है आपके पास अंश में a plus B और a minus B की, जो कि होती है मेरे पास a square minus का b square, ठीक है। और यहाँ पर यही लिखा हुआ है, अब आप ध्यान से देखो, जो अभी हमने एक सर्वसमिका की वो की थी हमने 1 plus cot square A is equals to cosec square A। अब मैं क्या करती हूँ, इस कॉट स्क्वायर ए को दूसरी साइड ले जाती हूँ, तो ये आ जाएगा 1 is equal to cosec A minus का कॉट स्क्वायर ए। ठीक है, अब देखो cosec square A minus cot square A की जगह मैं 1 लिख सकती हूँ फिर तो यहाँ मैंने 1 लिख दिया और यहाँ पर मेरा कॉसेक ए माइनस का कॉट ए आ गया और यही मेरा राइट हैंड साइड है जो कि मेरा यहाँ पर सिद्ध हो चुका है। देख लो आप, ये रहा। क्लियर। चलिए तीसरा उदाहरण देखते हैं। कह रहा है यहाँ पर सिद्ध कीजिए, आपको यहाँ पर भी सिद्ध करना है। तो LHS को RHS के इक्वल या RHS को LHS के इक्वल, किसी भी एक को हम कर देते हैं। तो 1 प्लस कॉस ए अपॉन में 1 minus cos A is equal to tan square A upon में सेक ए माइनस 1 का होल स्क्वायर। तो मैं यहाँ पर LHS ले रही हूँ, 1 प्लस कॉस ए अपॉन में 1 माइनस कॉस ए। तो 1 प्लस कॉस ए अपॉन में 1 माइनस का कॉस ए। ठीक है, अब देखो कॉस सेक का उल्टा होता है और सेक कॉस का उल्टा होता है, ठीक है ना। तो 1 प्लस 1 अपॉन में सेक ए और यहाँ पर अपॉन में 1 कुछ नहीं है तो, और इस वाले कॉस की जगह भी मैंने क्या कर दिया, 1 अपॉन में सेक ए। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हर एक जैसे कर लेते हैं। तो सेक ए नीचे आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा सेक ए प्लस का 1, और इसके भी नीचे वाले के भी करेंगे तो यहाँ पर सेक ए आ जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा सेक ए माइनस का 1। ठीक है, अब देखो दो बार अपॉन है तो हम क्या करते हैं, इसको ऊपर ले जाते हैं तो ये पलट जाएगा यहाँ पर, तो ये आ जाएगा अब आपके पास सेक ए अपॉन में सेक ए माइनस का 1। ठीक है, ये तो कट हो गया। तो फाइनली आपके पास क्या बचा यहाँ पर, सेक ए प्लस का 1 और अपॉन में सेक ए माइनस का 1। अब आप ध्यान से देखो यहाँ पर आपको यहाँ पर सेक ए माइनस के 1 का होल स्क्वायर चाहिए RHS में चाहिए। तो अगर आप एक बार यहाँ पर एक और ये मल्टीप्लाई कर दो तो आपके पास होल स्क्वायर बन जाएगा। लेकिन अभी मैंने आपको कहा था जब भी आप कुछ भी मल्टीप्लाई डिवाइड करोगे तो आप दोनों में ही करोगे, तो यहाँ मैंने दोनों में कर दिया। ठीक है, इसका मतलब अंश और हर में मैंने सेक ए माइनस 1 से मल्टीप्लाई डिवाइड किया है। तो यहाँ पर तो मेरी एक सर्वसमिका बन गई ए प्लस बी और ए माइनस बी की, वो हो गई ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, और यहाँ पर आ गया मेरे पास सेक ए माइनस 1 का होल स्क्वायर। ठीक है, अब देखो आपके पास एक सर्वसमिका है 1 plus tan square A is equal to sec square A, ये आपने आज ही सीखी है। ठीक है, अब मैं क्या करती हूँ यहाँ पर से इसको टेन स्क्वायर ए को यहीं छोड़ देती हूँ और 1 को उधर ले जाती हूँ, सेक स्क्वायर ए माइनस का 1 हो गया। ठीक है ना, तो इसका मतलब सेक स्क्वायर ए माइनस 1 की जगह तो मैं टेन स्क्वायर ए लिख सकती हूँ, तो मैं अपने अंश में यहाँ पर टेन स्क्वायर ए लिख देती हूँ और नीचे का ये आपके पास ऐसे ही लिखा हुआ है और यही आपका राइट हैंड साइड के बराबर है जो कि यहाँ पर ये सिद्ध हो चुका है। क्लियर। चलिए अब आ जाते हैं जो क्वेश्चन हमारे को खुद से करने हैं। सबसे पहले यहाँ पर रिक्त स्थान भरिए। पहले दो दो सर्वसमिका यहाँ पर लिख लेते हैं कि 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा जो है वो सेक स्क्वायर थीटा के बराबर होता है और 1 प्लस कॉट स्क्वायर थीटा जो है वो किसके, कॉसेक स्क्वायर थीटा के बराबर होता है। ठीक है, आप फिल करते हैं। देखो यहाँ लिखा है minus tan square theta is equal to 1, तो क्या करना है, इसको उधर लेके चले जाओ, तो यहाँ पर आ जाएगा sec square theta. 1 plus tan square theta is equal to sec square theta, cosec square theta minus का cot square theta is equal to 1। अब कॉट स्क्वायर यहाँ पर है तो इस 1 को दूसरी साइड ले जाओ तो क्या आ जाएगा, कॉसेक स्क्वायर थीटा माइनस का 1। सिर्फ आगे पीछे घुमाया है और कुछ भी नहीं किया। ये दो सर्वसमिका आती हैं तो आप बाकी के तो आराम से लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। कह रहे cos square theta tan square theta plus tan square theta sine square theta का मान tan theta के में ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो देखो आपको यहाँ दे रखा है cos square theta tan square theta plus tan square theta sine square theta, इसका मान निकालना है लेकिन tan theta के रूप में निकालना है, ठीक है। यहाँ लिख लेते हैं पहले इसको, tan square theta sine square theta, ठीक है। अब देखो आपको दिख रहा है दोनों में ही टेन स्क्वायर थीटा कॉमन है, उभयनिष्ठ है तो मैंने यहाँ उसको कर लिया, तो यहाँ पर बचा कॉस स्क्वायर थीटा प्लस का साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है ना। अब हमने एक आइडेंटिटी अपनी सर्वसमिका लास्ट वाली वर्कशीट में जानी थी, वो क्या जानी थी कि जो साइन स्क्वायर थीटा होता है प्लस जो कॉस स्क्वायर थीटा होता है वो 1 के बराबर होता है। इसका मतलब मैं इसको क्या कर सकती हूँ, 1 लिख सकती हूँ। तो फाइनली मेरा आंसर कितना आ गया, tan square theta. Tan theta के रूप में ही तो लिखना था, लिख दिया। क्लियर। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर 3 पर। क्वेश्चन नंबर 3 में आपके पास है, यदि √3 tan theta is equal to 3 sine theta हो तो सिद्ध कीजिए कि sine square theta minus cos square theta is equal to 1/3 है। देखो आपको यहाँ पर क्या कह रहा है, आपको ये दे रखा है, ठीक है, और आपको सिद्ध क्या करना है, सिद्ध आपको ये करना है कि जो साइन स्क्वायर थीटा है माइनस जो कॉस स्क्वायर थीटा है वो 1/3 के बराबर है, ये आपको सिद्ध करना है। देखो सबसे पहली बात तो आप tan theta को ये लिख सकते हो कि साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा, ये हमने अपनी त्रिकोणमिति की फर्स्ट ही वर्कशीट में जाना था कि tan theta cot theta का भी उल्टा होता है, उसको हम साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो इसको इससे कट कर दिया तो यहाँ पर आपके पास बचा √3 cos theta is equal to 3। यहाँ से मैंने क्या किया, कॉस थीटा की वैल्यू निकाली, इस कॉस को दूसरी साइड ले गई और 3 को इधर ले आई, ठीक है। अब आपको सीधे क्या करना है, साइन स्क्वायर थीटा माइनस का कॉस स्क्वायर थीटा जो है is equal to 1/3 है। साइन स्क्वायर थीटा की जगह मैं ये लिख सकती हूँ ना, देखो एक सर्वसमिका मेरे पास ये होती है साइन स्क्वायर थीटा प्लस का cos square theta is equal to 1। तो यहाँ से मैं क्या करती हूँ, साइन स्क्वायर थीटा का मान निकाल लेती हूँ 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा, अब वो यहाँ पर लिख देती हूँ, ठीक है। माइनस का कॉस स्क्वायर थीटा ऐसी है, ये 1/3 तो ऐसे ही चलता रहेगा। अब कॉस थीटा की वैल्यू मुझको पता है √3/3 है, तो इसका स्क्वायर लगा देते हैं और यहाँ पर भी यही करते हैं, √3/3 का स्क्वायर लगा दिया, is equal to में 1/3 आ गया, ठीक है ना यहाँ तक। अब देखो 1 माइनस यहाँ हो गया 3 अपॉन का 9, यहाँ भी हो गया 3 अपॉन का 9, जब मैंने स्क्वायर हटाया तो ये सॉल्व होके आ गया। अब हर एक जैसे करते हैं तो ये हो गया 9 अपॉन 9 माइनस का 3 अपॉन 9 माइनस का 3 upon 9 is equal to 1 upon 3।
अब 9 में से 3 गया तो 6 बचा, 6 में से 3 गया तो 3 बचा, तो इसका मतलब फाइनली क्या बचा आपके पास, 3/9 बचा is equal to 1/3 बचा। इसको इससे कट किया तो 1/3, 1/3 is equal to 1/3, दोनों बराबर आ गए। जो आपको सिद्ध करना था, प्रूव करना था, यहाँ पर वो प्रूव हो चुका है, हैंस प्रूव। क्लियर। तो ये थी आपके पास आज की छोटी सी वर्कशीट जिसमें हमने दो सर्वसमिकाएं और जानी। अब आज का होमवर्क आपका ये है कि आप ये दोनों सर्वसमिकाएं याद करोगे कि 1 plus tan square theta is equal to sec square theta होता है, अब 1 plus cot square theta is equal to cosec square theta होता है। और याद करने के बाद जब आपको जैसे ही ये दोनों याद हो जाए, कमेंट करके ये दोनों मुझे लिख के बताओगे ताकि आपको और अच्छे से याद हो जाए, क्योंकि अगर ये दोनों याद हो गई तो उससे सारे क्वेश्चंस लगभग हो जाएंगे। ठीक है, तो जल्दी से याद कीजिए और जल्दी से कमेंट में इन दोनों आइडेंटिटीज को लिखिए। Worksheet 35 complete, next worksheet next video में समझेंगे। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.